फिल्म के पहले सीन में एक बच्चा जिसका नाम टोनी है और उसके माबाब दिखाया जाते हैं टोनी अपने घर में बहुत खुश था और उसके माबाब उससे बहुत प्यार करते थे वो टोनी के साथ नोकरी के बावजूद वक्ग गुजारने की पूरी कोशिश करते ताके टोनी को किसी चीज की कमी महसूस ना हो उसके बाद फिल्म की कहानी शुरू होती है टोनी एक दिन सुबा उठता है और अपने कमरे की खिड़की से देखता है कि उसके माबाब टेक्सी से उतर कर घर में अंदर आते हैं टोनी जल्दी नीचे जाकर देखता है कि माबाब के पास एक बहुत ही छोटा बच्चा होता है जिसने काला सूट और टाई पहन रखी थी माबाब टोनी को बताते हैं कि यह उसका छोटा भाई है टोनी उससे काफी तंग था क्योंकि छोटे भाई के आने के बाद माबाब टोनी की तरफ इतना दिहान नहीं देते एक दिन टोनी माबाब से कहता है कि यह बच्चा काफी अजीब है क्योंकि यह काला सूट पहनता है और इसके पास एक बकसा भी है माबाब इसकी बाद को टाल देते हैं और कहते हैं कि तुम वक्त के साथ साथ अपने भाई से प्यार करने लगोगे। एक राट टोनी अपने छोटे भाई की कमरे के पास से गुजर रहा था कि उसे किसी के बोलने की आवाज सुनाई देती है। टोनी कमरे के अंदर छुपकर जांकता है तो वो ये देखकर काफी डर जाता है क्योंकि उसका छोटा भाई सच में किसी से फोन पर बात कर रहा था और वो एक मामूली बच्चा नहीं था। अगले दिन टोनी फैसला करता है कि वो अपने छोटे बाई की इसलियत माबाप को सबूत के साथ बताएगा। वो माई को एक लंबे डंडे पर चिपकाता है और टेप रिकॉर्डर तयार करता है। टोनी घर के तैख आने में जाता है और अंधेरा होने की वज़ा से सीडियों से गिर जाता है। नीचे गिरने के बाद और भी बहुत से छोटे बच्चे उसके गिर जमा हो जाते हैं। दीगर बच्चों के बीच में से उसका छोटा भाई भी आ जाता है और उन सब को इकठा करकि अपनी टेबल के पास मीटिंग करने चरा जाता है वहां मुझूद बाकी छोटे बच्चे भी उसकी तरह खेर मामूली थे और वो भी बोल सकते थे टोनी पीछे छुपकर डंडे पर लगा माय को टेप रिकॉर्डर आउन कर देता है ताकि उनकी बाते रिकॉर्ड हो जाएं और वो अपने माबाप को बता सके अपने छोटे बाई की हकीकत छोटा भाई मीटिक में बाकी बच्चों से कह रहा था कि लोग अब छोटे बच्चों से जाधा कुटों से प्यार करते हैं और उसकी तदाद में इजाफा हो रहा है टोनी ये बाते रिकार्ड करके माबाप को सुनाने जा ही रहा था कि छोटा भाई दूसरे बच्चों के साथ उसके पीछे पढ़ जाता है और वो रिकार्डिंग उससे छीनने की बहुत कोशिश करता है उनकी लड़ाई बहुत देर तक चलती है इस दोरान छोटा भाई टोनी का पसंदीदा खिलोना तोड़ देता है जिस पर टोनी को भोत घुसा आता है और वो उसे जूले में डाल कर खिड़की से बाहर भैंगने वाला होता है इतने में उनके माबाप ये सब देख रहे होते हैं और वो टोनी का सजा के तोर पर घर से बाहर जाना बंद कर देते हैं टोनी अपने कमरे में काफ़ी उदाज बैठा रहता है और इस तरह कई दिन गुजर जाते हैं एक सुबा चोटा भाई टोनी के कमरे में आता है लेकिन टोनी उससे नाराज होने की वज़ा से उससे बात नहीं करता और वहाँ से जाने के लिए कहता है वो उसे एक चूसनी चूसने का कहता है ताके वो उसकी दुनिया में जाकर सब देख सके दोनग बच्चे चूसनी चूसते ही असमान में एक आफिस में पहुंच जाते हैं जहां बहुत सारे बच्चे इर्दगिर्द खूम रहे थे छोटा बच्चा उसे बताता है कि यह उसका आफिस है और वो यहां से दुनिया में एक खास मिशन पर आया है वो उसे बताता है कि कुटों की एक कमपनी की वज़ा से लोग छोटे बच्चों से प्यार करना कम कर रहे हैं अगर वो इस कमपनी का रास पाश कर सका तो बच्चों की कमपनी में उसे एक अच्छी नोक्री दी जाएगी जिसमें उसका एक अलग दफ्तर होगा अपनी कमपनी में घूमते हुए वो टोनी को एक ग्यालरी में कुछ बच्चों की तस्वीरे दिखा कर बताता है कि ये वो बच्चे हैं जो बड़े उख्दो पर काम कर चुके थे उन में से एक बच्चे की तस्वीर देकर छोटा भाई कहता है कि मुझे इन जैसा बनना है इसी दुरान वहाँ पर छोटे बच्चे की बॉस आकर सब पर चिलाने लगती है और बहुत से लोगों को नोक्री से निकाल देती है क्योंकि उन सब ने अपना काम वक्त पर नहीं किया था ये देकर छोटा बच्चा डर जाता है कि कही उसकी नोक्री भी ना चली जाए छोटा भाई टोनी से कहता है कि अगर उसने उसकी मदद ना की तो उसकी नोक्री चली जाएगी और वो हमेशा के लिए टोनी के पास रह जाएगा टोनी चूंके उससे काफी तंग था तो वो उसकी मदद करने के लिए मान जाता है दोनों तरकीब बनाते हैं कि कल माबाप के साथ मेले में जाकर वो कुत्तों की कमपनी के जरूरी और खुफिया कागज चुरा लेंगे चोटा बच्चा कुत्ते वाला लिबास पहन कर मेले के अंदर कुत्तों के गोदाम में दाखिल होता है वहाँ पर कुत्तों की कमपनी के सारे खुफिया कागज रखे हुए थे और ये सामने टेबल पर उनके कागज मिल जाते हैं लेकिन उसी वक्त नहीं उठाते क्योंकि उनको धर था कि वो किसी जाल में न फंस जाएं इसी वो उसकी जगा जल्दी से इसी तरह का एक कागज फाइल में रख देते हैं के वजन बराबर है फाइल उठाते ही बच्चे के मुझे से थूख गिर जाता है जिससे टेबल पर वजन बढ़ जाता है और वो एक पिंजरे के जाल में फंस जाते हैं पिंजरे के नीचे से जमीन खुल जाती है और दोनों भाई एक कमरे में जाकर गिरते हैं कमरे मोँ एक बुड़े आदमी से मिलते हैं जो उन्हें बताता है कि वो वही आदमी है कि जिसकी तस्वीर पहले सीन में बच्चा देकर कहता है कि मुझे इन जैसा बनना है बोड़ा आदमी इनको बताता है कि बच्चों की कमपनी में उसको नोकरी से निकाल कर एक औरत को वहां लाया गया और मुझे दुनिया में भेज दिया इसलिया बोड़ा लेने के लिए पूरी दुनिया में खुबसूरत कुटे छोड़ेगा ताकि सब लोग बच्चों से प्यार की बजाए कुटों से प्यार करने लगे छोटा बच्चा आदमी को कहता है कि वो ऐसा नहीं कर सकता और उसे वो रोक लेगा लेकिन वो आदमी उनके माबाब को अपने साथ लास वेगल्स घूमने के लिए जाने पर राजी कर लेता है और बच्चों के साथ घर में अपने लोकर को औरत बना कर छोड़ता है और उनके माबाब को बताता है कि आप लोग मेरे साथ घूमने चले और ये औरत बच्चों का ख्यार रख लेगी बच्चे घर से बागने की तरकीब सोचते हैं इसलिए टोनी छोटे के साथ एक पाइप लगाता है और बहरूपिया औरत को बताता है कि उसकी छोटे भाई की तबियत खराब है वो जैसे ही उसके पास आती है तो बच्चा पाइप आउन करके उल्टी जैसा मवाद तेजी से उसकी तरफ फैंकना शुरू कर देता है और पूरे घर को गंदा कर देता है इसी दोरान ये दोनों भाई घर से भाग कर अपनी साइकल पर एरपोर्ट की तरफ निकल पड़ते हैं उनके पीछे बुड़े आदमी का नोकर भी पाड़ जाता है और उन्हें पकड़ने के पूरी कोशिश करता है इसी दोरान चोटा बच्चा अपने बागी साथियों को भी बुला लेता है ये वही बच्चे थे जो फिल्म के शुरू में मेटिंग कर रहे थे सब बच्चे पूरे रास्ते सादमी से लड़ रहे थे आगे चलकर रास्ता ट्रेन की वज़ा से बंद हो जाता है बच्चा जल्दी से एक पहाड़ी से चलांग लगाकर ट्रेन पार कर लेता है लेकिन वो आदमी वही पर गिर जाता है दोनों भाई अगली सीन में एरपोर्ट पहुंच जाते हैं और उन्हें अपने माबाब जाते हुए नजर आते हैं चोटे भाई पर उसके खास दूद का असर खतम होने की वज़ा से वो कुछ देर के लिए आम बच्चों की तरह हरकते करने लग गया था तोनी चोटे भाई को उठाने वापिस पीछे मुड़ता है और उसे उठाकर फिर से आगे माबाब की तर्फ बढ़ता है उसके साथ मुझूद बुड़ा आदमी बच्चों को देख लेता है और माबाब को जल्दी से जहाज के अंदर ले जाता है ताकि वो अपने बच्चों को ना देख सके इसके बाद दोनों भाईयों में जगड़ा होता है और दोनों पूरा दिन एरपोर्ट पर एक दूसरे से नाराज रहते है शाम को छोटा भाई टोनी को फोन करके कहता है कि उन्हें किसी तरह इस मिशर को मुकमल करना होगा इसके बाद दोनों फिर से काम पर लग जाते है वो लास वेगस जाने का कोई रास्ता ढूंड रहे थे तो अचानक उन्हें कुछ अदाकार नजर आते हैं जो वहीं जा रहे थे दोनों भाई उनमें से एक के कपड़े चुरा कर जहाज में दाखिल हो जाते है और बिजनिस क्लास की सीट पर बैठ जाते हैं जहां कोई नहीं होता एर होस्तिस इन से पूछती है कि वो कौन है तो वो बताते हैं कि वो पाईलिट के बच्चे हैं इसलिए वो उन्हें कुछ नहीं कहती और इस तरह दोनों भाई लास वेगस पहुंच जाते हैं लॉस पेकस पहुंचती ही वो कुछ लड़कियों की मदद लेकर उस जगा पहुंचते हैं जहां बुड़ा आदमी उनके माबाप को ले गया था बुड़ा आदमी लोगों के सामने कोई जादू दिखाने वाला था इसलिए वो माबाप को एक बखसे में बंद कर देता है इसी दुरान वो दोनों बच्चो को देख लेता है और जल्दी से बखसे को वहां से ले जाता है बच्चे पाइप से चड़ कर इसके पीछे जाते हैं जहां इस आदमी का नोकर वहां पहुंचकर फिर से बच्चो को पकड़ने की कोशिश करता है बच्चा उसे पाइप से नीचे फैंक देता है दोनों उपर चड़ कर देखते हैं कि एक बड़े रॉकेट में बहुत सारे कुटे डाले जा रहे थे ताकि वो पूरी दुनिया में फैस सके और साथ ही नीचे बहुत सारा खास दूद था जिसकी वज़े से उमर नहीं बढ़ती ये वही दूद था जो छोटा भाई भी इस्तेमाल कर रहा था दोनों भाई बुड़े आदमी के सामने चले जाते हैं उनके दर्मियान लडाई होती है पहले तो आदमी उन दोनों को नीचे गिराने वाला था लेकिन दोनों के बुलंद होसले से वह वापस उपर चटते हैं और आदमी को नीचे दूद से ब्रेट अब में फैंक देते हैं इस तरह बच्चा अपने माबाब को बचा लेता है और उसके छोटे भाई को भी नोकरी में तरक्की मिल जाती है इस सब के बाद दोनों भाईयों में काफी अच्छा तालुक बन गया था इसलिए जब छोटा भाई अपनी दुनिया में वापस जाता है तो टोनी काफी उदास रहने लगता है कुछ दिन बाद वो अपने छोटे भाई को खत लेकर वापस आने के लिए कहता है छोटा भाई खत पड़कर बहुत खुश होता है और अपनी कमपनी छोड़कर दुनिया की तरफ वापस आ जाता है फिल्म के आखरी सीन में छोटा भाई पहले की तरह फिर से माबाब के साथ घर में आता है लेकिन इस बार वो एक आम बच्चा बन कर आता है और यहीं पर फिल्म खत्म हो जाती है